जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस नए वीडियो में दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं अन्य महत्वपूर्ण टाॅपिक का दोस्तों पार्ट टू। पार्ट वन यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो एक बार प्लेलिस्ट में जाके पार्ट वन को जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों हमने कल की क्लास में दोस्तों पार्ट वन में हमने दोस्तों भारत की संस्कृति के बारे में एक बेहद महत्वपूर्ण और बेहतरीन तरीके से दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था और उम्मीद है दोस्तों वो वीडियो आपको बेहद पसंद आया होगा। यदि आप लोगों ने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो एक बार प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, बहुत ही शानदार और अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टाॅपिक है। तो आज हम दोस्तों पढ़ने वाले हैं दोस्तों जनसंख्या के बारे में। एक हेडिंग दी गई है दोस्तों जनसंख्या के बारे में, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, जो कि अपने आप में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आज हम दोस्तों इसके उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो एक बार सभी दोस्तों क्लास में आ जाएं और क्लास को फटाफट दोस्तों अपने दोस्तों में इस क्लास को दोस्तों शेयर कर देंगे। क्लास दोस्तों आपकी रोजाना रात को आठ बजे teaching with Anand Chauhan channel पर होती है, क्योंकि इस चैनल पर दोस्तों आपको सभी बुकों के सॉल्यूशन और साथ ही दोस्तों आपको फ्री पीडीएफ और एक से बेहतरीन नोट्स दोस्तों आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो चलिएगा दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात कहना चाहूँगा कि जो लोग अभी तक दोस्तों क्लास में नहीं आए, एक बार वीडियो को जरूर ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दें। और जो कैंडिडेट दोस्तों नए हो, पहली बार दोस्तों आप हमारी क्लास में देख रहे हो, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन जरूर कर लें ताकि जो भी नोटिफिकेशन आए उसका दोस्तों नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिएगा दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो पहला पॉइंट आप लोगों के सामने दिया गया, पॉइंट को पढ़ेंगे और हमारे द्वारा कही गई एक एक बात को अच्छे से समझेंगे। और जब भी दोस्तों आप जीके की क्लास करें या मैथ की क्लास करें तो अपने पास कॉपी पेन हमेशा दोस्तों साथ रख के बैठा करें, क्योंकि यहाँ से जो भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया जाता है उसको चाहो तो आप लोग नोट कर लेना, या दोस्तों हमारे द्वारा दिए गए पॉइंट्स को स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं। पीडीएफ यदि आप चाहते हो उस बुक का कंप्लीट तो टेलीग्राम ग्रुप में जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिसमें से दोस्तों लगभग एक हज़ार प्लस दोस्तों बच्चे हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े हैं और दोस्तों फ्री पीडीएफ का दोस्तों लाभ उठा रहे हैं। तो जल्दी से जाके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए और वहां से दोस्तों फ्री पीडीएफ का आप भी दोस्तों फायदा जरूर उठाएं। तो चलिएगा दोस्तों एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार Teaching with Anand Chauhan में। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहला पॉइंट दिया गया कि भारत का क्षेत्रफल विश्व का क्षेत्रफल का कितना परसेंट है। अपने आप में पहला पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इस पॉइंट को आप लोग इंपॉर्टेंट जरूर लगा लीजिएगा। आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट दोस्तों पूछे जाने की संभावना है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा दोस्तों कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा दोस्तों दो दशमलव चार प्रतिशत। कितना बताएंगे आप लोग? दो दशमलव चार परसेंट। जो भारत का जो क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार परसेंट है। क्लियर? पहला पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है, I hope कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ से बात करती है कि इसमें दोस्तों विश्व की जो जनसंख्या वो कितने परसेंट निवास करती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है, तो आपको बता देना सत्रह दशमलव पाँच परसेंट दोस्तों इस पर जनसंख्या निवास करती है।
अगला पॉइंट है दोस्तों, वर्ष 2001 से 2011 तक औसत वृद्धि दोस्तों लगभग एक दशमलव छः चार परसेंट थी, जो कि पिछले दशक में एक दशमलव नौ सात परसेंट रही थी। एकमात्र उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है और चीन, भारत, यूएसए, इंडोनेशिया और ब्राज़ील के बाद पाँचवें नंबर पर आती है। दोस्तों यहाँ पर आप भारत को दोस्तों अब आपको पहले कर लेना है और चीन को दोस्तों आपको बाद में कर लेना है, क्योंकि दोस्तों अब चीन पीछे हो गया भारत से। क्योंकि यदि आपसे अब एग्जामिनर क्वेश्चन पूछे कि बताइए कि दुनिया का सबसे जनसंख्या वाला देश कौन सा है, तो आपका जो आंसर आएगा वो भारत आएगा। ठीक है, पहले आपका चाइना था, लेकिन अब दोस्तों आपका भारत हो गया है, क्योंकि भारत का दोस्तों स्थान जनसंख्या के मामले में दोस्तों पहला स्थान हो गया है। पहले भारत दूसरा था चीन के बाद, अब दोस्तों चीन से पहले, अब चीन दोस्तों भारत के बाद दूसरा स्थान हो गया है, याद रखेंगे। और उत्तर प्रदेश जो है दोस्तों, जो सबसे जनसंख्या वाला राज्य यदि आपसे पूछा जाए तो आपको उत्तर प्रदेश बता देना है। आगे बढ़ते हैं, भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले पाँच राज्य हैं। तो पहले नंबर पर आता है दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश, जो कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। दूसरे नंबर पर दोस्तों आपका महाराष्ट्र आ जाता है, तीसरे नंबर पर आपका बिहार आता है, चौथे पर आपका पश्चिम बंगाल और पांचवा आता है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश दोस्तों भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाला पांचवा राज्य है और उत्तर प्रदेश भारतीय भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाला पहला राज्य है। महाराष्ट्र भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश याद रखिएगा, महाराष्ट्र का दूसरा स्थान है। आगे बढ़ते हैं, भारत के न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य। न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्यों में से दोस्तों आप सिक्किम को हमेशा याद रखेंगे। सबसे भारत में सबसे न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है, तो आपको आंसर दे देना है दोस्तों सिक्किम है। सिक्किम के बाद दूसरा स्थान आपका मिजोरम का आता है और तीसरा आपका अरुणाचल प्रदेश आता है। तो भारत के न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य सिक्किम, मिजोरम और दोस्तों आपका अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट है, वे राज्य जिनमें न्यूनतम दस की वृद्धि नागालैंड, केरल, गोवा और आंध्र प्रदेश और सिक्किम है। ये कैसे ये दोस्तों न्यूनतम दस की वृद्धि वाले राज्य हैं। आगे बढ़ते हैं, सबसे ज़्यादा लिंगानुपात वाले पाँच राज्य हैं, जिसमें से दोस्तों पहला स्थान किसका है दोस्तों हमेशा याद रखेंगे, पहला स्थान आपका केरल का है। कितना लिंगानुपात है? एक हज़ार चौरासी। तमिलनाडु है नौ सौ छियानवे, फिर आंध्र प्रदेश आता है नौ सौ तिरानवे, छत्तीसगढ़ नौ सौ इक्यानवे, मेघालय नौ सौ नवासी। ये दोस्तों सबसे ज़्यादा लिंगानुपात वाले पाँच राज्य आते हैं। पहला स्थान हमेशा याद रखेंगे केरल का। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे कम लिंगानुपात वाले पाँच राज्य। सबसे कम यदि आपसे पूछा जाए तो हरियाणा बता देना है आठ सौ उन्यासी, और सबसे अधिक पूछा जाए तो आपको केरल बता देना है एक हज़ार चौरासी। उसके बाद दोस्तों न्यूनतम सबसे कम लिंगानुपात में दूसरा स्थान आता है जम्मू व कश्मीर का आठ सौ नवासी है, फिर आपका सिक्किम, पंजाब और पाँचवें नंबर पर आता है दोस्तों उत्तर प्रदेश, जिसमें दोस्तों कितना है नौ सौ बारह। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं।
भारत के पाँच सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य, आप हमेशा जानते हैं कि साक्षरता वाला जो राज्य है, सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य, तो वो कौन है दोस्तों? केरल है। यहाँ पर दोस्तों आपको केरल कर लेना है। क्या है? केरल। केरल जो है दोस्तों भा-, भारत का सबसे सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य है, जिसमें 94% दोस्तों है। उसके बाद आपका मिजोरम है 91.3%, फिर आता है गोवा 88.7%, फिर आपका त्रिपुरा और उसके बाद हिमाचल प्रदेश 82.8%। इसमें आपका सर्वाधिक साक्षरता वाले राज्यों में से पांचवा स्थान हिमाचल प्रदेश का है। पहला हमेशा याद रखेंगे केरल का, सभी को पता होगा। अब बात करते हैं भारत के तीन न्यूनतम साक्षरता वाले राज्य। देखिए न्यूनतम साक्षरता वाले राज्य में दोस्तों पहला स्थान किसको दिया गया? बिहार को दिया गया। 61.8% दोस्तों यहाँ की सबसे न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश है, फिर तीसरे नंबर पर आपका राजस्थान आता है। भारत में 2011 में दोस्तों 40 लाख से अधिक जनसंख्या वाले 9 महानगर थे और वर्ष 2001 में ये दोस्तों कितने हो गए? 7 थे। कितने थे? 7 थे। आइए बात करते हैं भारत के सर्वाधिक जनसंख्या वाले 9 महानगर कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों 9 महानगरों, अब यहाँ पर दोस्तों राज्य की बात, इसमें दोस्तों बात हो रही है दोस्तों महानगरों की। किसकी बात? महानगर की। जैसे कि महाराष्ट्र दोस्तों आप सभी को पता है उत्तर प्रदेश राज्य सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। दूसरे नंबर पर आपका महाराष्ट्र आता था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों पहला स्थान किसका? महाराष्ट्र का है, फिर दिल्ली है, कोलकाता है, चेन्नई है, बेंगलुरु है, हैदराबाद है, फिर अहमदाबाद, पुणे तथा सूरत आदि ये दोस्तों नौ राज, नौ महानगर हैं जहाँ पर दोस्तों सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है। भारत में वर्ष 2011 में दोस्तों 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले महानगर 53 थे और जिनमें से सर्वाधिक जो महानगर है वो दोस्तों आपका यूपी और दोस्तों केरल में आते हैं। कहाँ पर आते हैं? जो सबसे अधिक महानगर आपके यूपी और केरल में आते हैं। आगे बढ़ते हैं, भारत के सर्वाधिक 10 की वृद्धि वाले राज्यों में दोस्तों मेघालय दो, मेघालय सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत है, अरुणा-, अरुणाचल प्रदेश आपका 26%, बिहार 26.5%, मणिपुर 24.5%, ये दोस्तों आपके 10 की वृद्धि वाले राज्यों में आ जाते हैं। क्लियर? यहाँ तक कि दोस्तों उम्मीद है दोस्तों आपको बात समझ में आ चुकी होगी। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट दिया गया है, भारत में वर्ष 2011 में ग्रामीण जनसंख्या दोस्तों कितनी थी? 68.9% तथा शहरी जनसंख्या 31.1% थी। ये बात हो रही 2011 की ग्रामीण जनसंख्या के बारे में। सर्वाधिक शहरी दोस्तों राज्य वाले जो राज्य था सर्वाधिक शहरी प्रतिशत वाले राज्यों में दोस्तों गोवा, मिजोरम, तमिलनाडु, केरल और महाराष्ट्र ये आते हैं। और भारत में जो सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाले राज्य जिसमें से 96.1% पुरुष तथा महिला साक्षरता बानवे परसेंट, बानवे पॉइंट एक परसेंट ये केरल राज्य में है। कहाँ पर है? केरल राज्य की, क्या? क्योंकि साक्षरता वाला राज्य एक ही आपका केरल है जो कि पहला स्थान है। भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो पंजाब में निवास करता है, परंतु अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या है वो सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में है, याद रखिएगा। देखिए यदि आपसे पूछा जाए कि भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या कहाँ पर निवास करती है तो आपको बताना है पंजाब। लेकिन पूछा जाए अनुसूचित जन, जन, अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या है वो सर्वाधिक है कहाँ पर, तो वो आपके उत्तर प्रदेश में है। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है।
हरियाणा तथा पंजाब में कोई भी दोस्तों अनुसूचित जनजाति, एक तो आपकी अनुसूचित जाति होती है जो कि आप जिसको बोल सकते हैं एससी, अनुसूचित जाति आपका एससी होता है, और अनुसूचित जो जनजाति होती है ये आपका एसटी होता है। तो जो अनुसूचित जनजाति है जो आपके हरियाणा और दोस्तों पंजाब जैसे राज्यों में निवास नहीं करती है, ठीक है, याद रखेंगे, ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार बना के नोट कर लेना। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि हरियाणा तथा पंजाब में कौन सी जन कौन सी जनजाति निवास नहीं करती है, तो आपको बता देना है अनुसूचित जनजाति। सिंगापुर दोस्तों विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत देश है, याद रखेंगे, आप सभी को पता होगा सिंगापुर। मालदीव दक्षिण एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत वाला देश है, मालदीव जो है दक्षिण एशिया का सर्वाधिक। आपसे अधिक क्वेश्चन कैसे एग्जाम में पूछेगा तो वो आपसे इतना क्वेश्चन बनेगा, दक्षिण एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत वाला देश कौन सा है, तो आपको आंसर दे देना है मालदीव। सेकंड पूछेगा विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन सा है, तो आपको बता देना सिंगापुर। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएगा। भारत में जनगणना होने की जानकारी दोस्तों किस पुस्तक में मिलती है, तो चाणक्य की पुस्तक अर्थशास्त्र तथा अबुल फजल की जो पुस्तक है आईने अकबरी, इनमें दोस्तों भारत की जनगणना का उल्लेख मिलता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए आईने अकबरी के लेखक कौन है, तो आपको आंसर दे देना है अबुल फजल। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है, तो आपको बता देना है चाणक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों जो कि अपने आप में एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मैं ब्रैकेट में क्लोज कर देता हूं, आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो या अपने पास जो कॉपी पेन आप लोग लिए रखे बैठे हो तो इसको कॉपी में नोट कर लेना कि पहली बार जनगणना कब और कहाँ हुई थी। Is the very most important question है फॉर ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम। तो आपको आंसर दे देना है कि पहली बार जो जनगणना है वो आपके इंग्लैंड में हुई थी 1801 ईस्वी में। कब हुई थी दोस्तों? 1801 ईस्वी में इंग्लैंड में दोस्तों पहली जनगणना हुई थी। ये पॉइंट आपको दोस्तों याद रखना है, कब हुई थी? 1801 में इंग्लैंड में पहली बार जनगणना हुई थी। भारत में 1872 में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में पहली बार जनगणना हुई। ये सेकंड पॉइंट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लेंगे आप लोग, जो मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ उसे तो आप लोगों को अपने कॉपी में नोट करना ही है 100%। यदि आप कॉपी में नोट नहीं करते हो, बाई चांस आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो इसके जिम्मेदार आप स्वयं होंगे। बाद में बात ये मत कहना कि सर आपने मुझे बताया नहीं था कि ये इंपॉर्टेंट है अभी या नहीं, क्योंकि ये क्वेश्चन आप सभी जानते हो, कोई भी एग्जाम हो आप एक बार प्रैक्टिस सेट उठा के देखना, किसी न किसी एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन जरूर पूछा गया होगा 100%। और कोई भी एग्जाम हो, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप स्पेशल यूपी कांस्टेबल की क्यों ना तैयारी कर रहे हो या किसी स्टेट पुलिस की तैयारी कर रहे हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आपसे भी दोस्तों पहला तो पूछा जाएगा कि पहली बार जनगणना कब हुई, तो आप बताएंगे इंग्लैंड में 1801 में हुई थी। दूसरा सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए भारत में पहली बार जनगणना कब हुई, तो आप बताएंगे 1872 में। ये तो बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, इसकी कोई गिनती नहीं कि कितनी बार, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। कब हुई थी? 1872 में हुई थी पहली बार जनगणना। किसके शासनकाल में हुई या किसके कार्यकाल में हुई, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आया है। लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में 1872 में भारत में पहली जनगणना हुई थी, लॉर्ड मेयो। इनका नाम मत भूलना, लॉर्ड मेयो।
हर और देखिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टार पॉइंट बना के नोट कर लेना कि जनगणना कितने वर्ष के अंतराल में होती है। जैसे आप सभी जानते हो कि जो आपका ओलंपिक गेम्स होता है वो प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल में होता है। ठीक उसी प्रकार दोस्तों जो आपकी भारत की जो जनगणना है या जनसंख्या की जनगणना है, ये प्रत्येक दोस्तों दस वर्ष के अंतराल में होती है। कितने वर्ष? दस वर्ष के अंतराल में होती है। और ये अट्ठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में किया जा रहा है, जो वर्तमान में भी प्रचलित है। और अब तक दोस्तों पंद्रह बार गणना हो चुकी है, परंतु स्वतंत्र भारत की जनगणना 2011 वर्ष की है। कितनी है? 2011 वर्ष की है। क्लियर? यहाँ तक आप दोस्तों बात समझ चुके होंगे। तो आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की ओर। प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या को हम क्या कहते हैं? जनसंख्या घनत्व कहते हैं। जैसे यदि आपसे पूछ दिया जाए, एक इसको कह सकते हैं कि मैथ का छोटा सा दोस्तों पॉइंट है, आपसे दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्या आप जनसंख्या घनत्व निकाल सकते हैं? तो आप कह सकते हैं कि जी हाँ, मैं तो जनसंख्या का जो घनत्व है वो मैं निकाल सकता हूँ। कैसे? क्योंकि जो जनसंख्या घनत्व का एक फॉर्मूला है दोस्तों, आप लोगों ने पढ़ा होगा, जनसंख्या घनत्व बराबर क्या होता है? कुल जनसंख्या बटे कुल क्षेत्रफल। जनसंख्या घनत्व बराबर फॉर्मूला क्या है? कुल जनसंख्या बटे कुल क्षेत्रफल। जैसे कि दोस्तों प्रति वर्ग किलोमीटर में कितनी जनसंख्या निवास करती है और व्यक्तियों की संख्या कितनी है, इसका दोस्तों यदि हम आपस में दोस्तों कुल संख्या यानी व्यक्तियों की कुल संख्या और कितने वर्ग किलोमीटर में मतलब जो क्षेत्रफल होता है कितने में निवास कर रही है, उसका यदि हम उससे डिवाइड कर देते हैं तो दोस्तों हमें जनसंख्या का घनत्व दोस्तों निकल के आ जाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए दोस्तों यहाँ पर पॉइंट एक और समझ लेते हैं कि प्रति एक हज़ार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या का लिंगानुपात हम कैसे निकालेंगे। तो लिंगानुपात निकालते हैं दोस्तों स्त्रियों की संख्या बटे पुरुषों की संख्या इंटू सौ, यानी कह सकते हैं दोस्तों आपका ये लिंगानुपात जो है प्रतिशत में निकल के आएगा, क्योंकि स्त्रियों की जो संख्या होगी वो ऊपर और पुरुषों की जो संख्या होगी वो नीचे, और इसके बाद दोस्तों गुणे सौ। क्लियर? चलिए आगे है, प्रति एक हजार बालकों जिनकी आयु दोस्तों जीरो से छः वर्ष की हो, उन पर दोस्तों जीरो से छः वर्ष की बालिकाओं की संख्या को शिशु लिंगानुपात कहते हैं। शिशु दोस्तों जो बच्चे होते हैं वो कब से कब तक माने जाते हैं? कह सकते हैं जीरो से छः वर्ष तक के जो बच्चे हैं वो आपके शिशु श्रेणी में आते हैं। सात वर्ष या उससे अधिक आयु वाली जो कुल जनसंख्या में साक्षरों का प्रतिशत साक्षरता दर कहलाता है। साक्षरता दर कैसे निकालते हैं? तो साक्षरों की संख्या बटे सात प्लस आयु की जनसंख्या, यानी सात साल वाले जितने प्लस आयु की जनसंख्या है उनको और गुणा दोस्तों कर देंगे एक हज़ार से, तो इससे आपकी दोस्तों साक्षरता दर निकल आएगी। नेक्स्ट है, 1921 के बाद भारत में जनसंख्या में दोस्तों तीव्र वृद्धि हुई, इसलिए इसे दोस्तों महान विभाजन वर्ष भी दोस्तों कहा गया है। 2011 में भारत की जो कुल जनसंख्या है वो 121 करोड़ थी, जिनमें से पुरुषों की जनसंख्या बासठ दशमलव पाँच करोड़ तथा महिलाओं की संख्या अट्ठावन दशमलव पाँच करोड़ थी। आगे पॉइंट पर चलते हैं, केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक जनसंख्या दिल्ली में निवास करती है तथा न्यूनतम जनसंख्या आपके लक्षद्वीप में निवास करती है। भारत का जो लिंगानुपात है वो 943 है, जिनमें से शहरी लिंगानुपात नौ सौ उनतीस तथा ग्रामीण लिंगानुपात नौ सौ उनचास है।
उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल आपसे ज़रूर पूछा जाएगा, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके यूपी कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हो तो क्षेत्रफल तो आपको पता ही होना चाहिए। इसका क्षेत्रफल कितना है दोस्तों? दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना आता है? सात दशमलव तीन तीन परसेंट। इसको आप लोग इंपॉर्टेंट लगाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। कैसे? आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है। जब आप लोग भूगोल पढ़े हुए हैं, जब मैंने आपको दोस्तों इस बुक का जो भूगोल वाला पार्ट है वो आपको मैंने पढ़ाया था ज्योग्राफी में, उसमें मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि भारत का जो भौगोलिक क्षेत्रफल है वो कितना है, सात दशमलव तीन तीन परसेंट। भूगोल को यदि आप अच्छे तरीके से पढ़ना चाहते हो, सारी क्लासें मैं करवा चुका हूँ इस बुक की, तो जाके प्ले लिस्ट में एक बार भूगोल की आप सारी वीडियोस देख लेना, आपको बहुत अच्छे तरीके से उसे हमने समझाने का प्रयास किया है। उसमें दोस्तों एक हमारी मैराथन क्लास भी है, उसको ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। दोस्तों यदि बातें समझ में आ रही हो तो प्लीज़ दोस्तों एक बार वीडियो को आप लोग ज़रूर लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों आपके द्वारा एक एक लाइक और एक एक कमेंट दोस्तों हमें बहुत मोटिवेशन देता है आपके लिए बेहतर से बेहतर करने का। चलिए आगे दोस्तों बढ़ते हैं। दोस्तों अगला पॉइंट है उत्तर प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य जिसकी राजधानी लखनऊ है। दोस्तों उत्तर प्रदेश आप सभी जानते हो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का चौथा स्थान आता है। कौन सा है? भारत का दोस्तों चौथे नंबर का दोस्तों स्थान है उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल की। यहाँ पर जनसंख्या की बात नहीं हो रही, यहाँ पर दोस्तों बात हो रही है क्षेत्रफल की। और उत्तर प्रदेश की राजधानी तो सभी को पता है कि लखनऊ है। उत्तर प्रदेश में दोस्तों आठ राज्य की जो सीमा लगती है, जो कौन कौन से राज्यों से लगती है, आपका उत्तराखंड है, मध्य प्रदेश है, आपने यूपी जीके में तो पढ़ा ही होगा कि उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, आठ राज्यों से लगती है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और आपका हिमाचल प्रदेश। ये राज्यों से दोस्तों आपकी आठ राज्यों से उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है। सर्वाधिक चार राज्यों को स्पर्श करने वाला उत्तर प्रदेश का जो जिला है वो आपका सोनभद्र है। ये कह सकते हैं। तो ये आपकी यूपी जीके का पॉइंट है दोस्तों। ये आप जितने भी पॉइंट आप देख रहे हैं सभी यूपी जीके का, क्योंकि आप यूपी जीके पे पढ़ेंगे ना तो उसमें ये सारे पॉइंट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है कि बताइए उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जो सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। तो दोस्तों वो एकमात्र जिला है सोनभद्र है, जो कि आपका दक्षिणतम छोर पर है, जो का जो कि आपका दक्षिणी जिला है सोनभद्र, जो कि दोस्तों आपके चार राज्यों को स्पर्श करता है। उत्तर प्रदेश की सीमा किस देश से लगती है? तो आप सभी को पता है उत्तर प्रदेश की जो सीमा है वो नेपाल देश से लगती है। उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख नदियां हैं कौन कौन सी? गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती, केन, बेतवा और घाघरा नदी, ये दोस्तों उत्तर प्रदेश की कुछ प्रमुख नदियां हैं। उत्तर प्रदेश का जो गेहूं उत्पादन है वो कुल खाद्यान्न उत्पादन और दुग्ध उत्पादन और कुल पशुधन और गन्ना उत्पादन, आलू उत्पादन, रेल मार्ग, बैंक शाखाएं एवं पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस में देश में दोस्तों इन सभी स्थानों में दोस्तों उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है। उत्तर प्रदेश में दोस्तों पूछा जाता है सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान तो वो आपका गोरखपुर है तथा न्यूनतम वर्षा वाला स्थान आपका मथुरा है। मथुरा आपका दोस्तों न्यूनतम वर्षा वाला स्थान है और सर्वाधिक वर्षा वाला आप सभी को पता होगा गोरखपुर है। उत्तर प्रदेश की जो राजकीय भाषा है आप सभी को पता है, राष्ट्रीय भाषा कोई नहीं है, राजकीय भाषा हिंदी व उर्दू है। उत्तर प्रदेश की स्थापना आपसे बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है। उत्तर प्रदेश की स्थापना, इसको इंपॉर्टेंट पॉइंट बना के जरूर नोट कर लेना, स्टार बना के दोस्तों लिख लेना आप लोग। उत्तर प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। राष्ट्रीय भाषा याद रखना हिंदी है, इसको भी स्टार बना के लिख लेना। और उत्तर प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। दोस्तों आप लोगों से यदि आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश की स्थापना कब हुई थी तो मध्य प्रदेश की भी स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की स्थापना का जो वर्ष है दोस्तों वो सेम है। उत्तर प्रदेश का यदि आपसे दोस्तों राजकीय पशु पूछा जाए, राजकीय पशु आप सभी को पता है, राजकीय पशु बारहसिंगा है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु दोस्तों बारहसिंगा है। और उत्तर प्रदेश का दोस्तों राजकीय जो पशु है वो आपसे यदि पूछा जाए तो वो राजकीय पशु, सॉरी यहाँ पर दोस्तों मिसप्रिंट हुआ है, राजकीय पक्षी होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको राजकीय पक्षी कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है, राजकीय पक्षी आपका आ जाता है सारस, ठीक है दोस्तों, सारस इंपॉर्टेंट लगाएंगे। उत्तर प्रदेश की जो गवर्नर हैं प्रेजेंट टाइम में वो कौन है, गवर्नर जनरल यानी कि दोस्तों राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री कौन है आप सभी को पता है, प्रेजेंट टाइम योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटों की संख्या याद रखिएगा, आप लोगों को पता होनी चाहिए 80 है, क्योंकि जो आप लोगों का भी जो इलेक्शन आने वाला आप सभी को पता होनी चाहिए। राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है आप सभी को पता होनी चाहिए, 31 है। राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है दोस्तों, 31 है। और लोकसभा में उत्तर प्रदेश की संख्या कितनी है, लोकसभा सीटों की 80 है। यहाँ तक की बातें समझ में आई, चाहो तो आप लोग एक इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या दोस्तों पहले मैंने आपको बताया था 403, कितनी बताई थी दोस्तों, पे, पे, जो पहली हमारी वीडियो हुई थी 403 बताई थी शायद मैंने आपको, लेकिन अब आपको कितने कर लेना है, 404 कर लेना है, ठीक है दोस्तों। कितनी, 404 कर लेनी है आपको इस बार। विधानसभा सीटों की संख्या कितनी याद है, 404। पहले भी पिछली वीडियो मैंने आपको 403 शायद बताया था, तो लेकिन आपको 403 नहीं दोस्तों 404 कर लेना, ठीक है। पहले आपकी 403 थी लेकिन अब कितनी है, 404। क्लियर। चलिए, तो ये था दोस्तों एक टॉपिक, एक हेडिंग थे जनसंख्या के बारे में, जो कि हमने आप लोगों से एक बेहतरीन तरीके से डिस्कस कर लिया। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है दोस्तों हमारा थर्ड पॉइंट है दोस्तों पर्यावरण एवं नगरीकरण के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे दोस्तों पर्यावरण। तो आप सभी भी जानते हैं कि हम प्रत्येक वर्ष दोस्तों जो पर्यावरण है हमेशा दोस्तों 5 जून को मनाया जाता है, पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। सामान्य शब्दों में दोस्तों, सामान्य शब्दों में पर्यावरण का जो अर्थ है वो दोस्तों जैविक और अजैविक घटकों के उसके जो आसपास का जो वातावरण होता है उसको दोस्तों हम क्या कहते हैं, पर्यावरण कहते हैं। पर्यावरण दोस्तों संरक्षण अधिनियम 1986 के अनुसार पर्यावरण में दोस्तों किसी जीव के चारों ओर फैले भौतिक एवं जैविक दशाओं और उसके साथ अंतःक्रिया को सम्मिलित किया जाता है।
पर्यावरण में दोस्तों कुछ कारक संसाधन के रूप में जबकि दूसरे कारक नियंत्रक के रूप में कार्य करते हैं। पर्यावरण के अजैविक और भौतिक कारक घटक के अंतर्गत स्थलमंडलीय हो या दोस्तों आपके वायुमंडलीय पर्यावरण हो या जलमंडलम पर्यावरण में रखा गया है। वनस्पति को भोजन के रूप में लेने वाले जीव जंतु को शाकाहारी कहते हैं। जो पेड़ पौधे खाते हैं, घास फूस वगैरह खाते हैं, उनको हम दोस्तों क्या कहते हैं? शाकाहारी जीव जंतु कहते हैं। और जैसे कि एग्जाम्पल के लिए आपका गाय होगा, बकरी है, खरगोश है, हिरन है, ये सभी कैसे शाकाहारी है। इसी कारण दोस्तों इन्हें प्रथम वर्ग में प्रथम वर्ग का उपभोक्ता कहा जाता है। प्रथम वर्ग के उपभोक्ता, सिंपल सा आपको ट्रिक बता देता हूँ याद रखने की, जो प्रथम वर्ग का उपभोक्ता होगा वो सभी कैसे होंगे? शाकाहारी होंगे। ऐसे जीव जंतु जो अपने भोजन के लिए प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता पर निर्भर रहते हैं, यानी कि दूसरे श्रेणी के ऊपर निर्भर रहते हैं, तो दूसरे श्रेणी के ऊपर निर्भर जो रहेगा तो सीधी सी बात है वो वहाँ मांसाहारी होगा, क्योंकि जो प्रथम उपभोक्ता होता है तो वो आपका शाकाहारी होता है, जो द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता होता है वो आपका मांसाहारी होता है, क्योंकि वो प्रथम श्रेणी के उपभोक्ताओं पर आश्रित होता है। जैसे कि आपका भेड़िया हुआ, छिपकली हुआ, शेर हुआ, कुत्ता है, बिल्ली है, ये सभी कैसे हैं? ये सभी आपके द्वितीय श्रेणी के जंतु हैं जो कि दूसरे पर निर्भर रहते हैं। आगे जाते हैं तृतीय श्रेणी की ओर। ऐसे जीव जंतु जो अपने भोजन के लिए प्रथम और द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ताओं पर निर्भर रहते हैं, उन्हें हम दोस्तों तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता कहते हैं। जैसे दोस्तों आपके तृतीय श्रेणी में आ जाता है आपका शेर है, बाघ है। जैसे शेर दोस्तों भेड़िए को भी खा जाएगा, ठीक है, और आपके भेड़ियों के साथ साथ दोस्तों गाय भैंसों को भी खा जाएगा, तबकि गाय गाय भैंस कैसी है दोस्तों? शाकाहारी हैं। लेकिन जो आपका शेर है, ये आपके द्वितीय श्रेणी में मैंने अभी बताया था ना आपको, द्वितीय श्रेणी में नहीं आएगा शेर, तृतीयक में आएगा, याद रखिएगा। शेर है, बाघ है, चीता है, भालू है, ये सभी आपके तृतीयक श्रेणी में आते हैं, जो कि प्राथमिक उपभोक्ताओं को भी खा सकते हैं और द्वितीयक उपभोक्ताओं को भी खा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इकोसिस्टम शब्द का सबसे जो पहले प्रयोग है वो 1935 ईस्वी में एजी टॉन्सली के द्वारा किया गया था। ये आप एक बार इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इकोसिस्टम, इकोसिस्टम जो शब्द है इसका प्रयोग किसने किया था? एजी टॉन्सले ने 1935 में किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। हरे पौधों के ऊर्जा के द्वारा सौर ऊर्जा ग्रहण की जाती है तथा इसका अधिकांश भाग ऊष्मीय ऊर्जा में बदल जाता है। वर्ष 2018 के आंकड़ों के अनुसार ग्रीन हाउस गैसों का जो सबसे बड़ा उत्सर्जक उत्सर्जक देश है तो वो आपका चाइना है, जो कि सर्वाधिक ग्रीन हाउस गैसें उत्सर्जित करता है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण वायुमंडलीय पृथ्वी से जुड़ा है वायुमंडल, और वायुमंडल दोस्तों विभिन्न गैसों का मिश्रण है। वायुमंडल में दोस्तों विभिन्न गैसों का मिश्रण है। वायुमंडल में आपको 78% नाइट्रोजन, ऑक्सीजन 21%, आर्गन 0.9% है। कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन, हीलियम तथा ओजोन वायुमंडल की अल्प मात्रा में दोस्तों विद्यमान है। वायुमंडल का दोस्तों जो घनत्व है वो ऊंचाई के साथ साथ कैसा होता है, घटता है, ये आपसे पूछा जाता है कि वायुमंडल का जो घनत्व है ऊंचाई के साथ घटता है या बढ़ता है, तो आपको आंसर दे देना है घटता है। शुष्क और शुष्क वायु में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और आर्गन को रखा जाता है।
पृथ्वी की सतह के संपूर्ण क्षेत्रफल का इकहत्तर परसेंट भाग जल पाया जाता है। जो आपकी दोस्तों पृथ्वी है इस पर इकहत्तर परसेंट भाग दोस्तों क्या है, जल का है, और बाकी का जो बचा हुआ पार्ट है उस पर दोस्तों जनसंख्या, पेड़ पौधे निवास करती है। नेक्स्ट, इसका दोस्तों सत्तानवे परसेंट भाग महासागरों में, दो परसेंट भाग बर्फ के ऊपर रहता है और एक परसेंट ताज़े जल के रूप में विद्यमान है। यानी हम कह सकते हैं जो पीने लायक जो जल है पृथ्वी पर वो कितना है, एक परसेंट जल पानी पीने लायक है। जल के बाष्प में बदलने की जो प्रक्रिया उसको क्या कहते हैं, आप सभी को पता है, जल को बाष्प में बदलने की क्रिया जल बाष्प कहलाती है। मृदा का क्षारीय हो जाना अत्यधिक लवणता का कारण होता है। अम्ल वर्षा के कारण दोस्तों पर्यावरण को दोस्तों बहुत हानि पहुंचती है। नाइट्रेट के कारण दोस्तों ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है ब्लू बेबी सिंड्रोम के बारे में कि ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है तो वो नाइट्रेट के कारण होता है। ब्लू बेबी सिंड्रोम को दोस्तों मेटामोग्लोबिनेमा नाइट्रेट साइनोसिस के नाम से भी जाना जाता है। एक क्वेश्चन आपसे दोस्तों बहुत बार पूछा जाता है कि ध्वनि की तीव्रता, आप लोगों को मैंने फिजिक्स के बारे में बताया था। यदि आप लोगों ने इस बुक की दोस्तों फिजिक्स नहीं पढ़ी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको इस फिजिक्स में मैंने बताए, बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। फिजिक्स की जितनी भी क्लास है एक बार आप जरूर देख लीजिएगा। दो से एक सौ दो क्लास होगी दोस्तों फिजिक्स की मैराथन क्लास, एक बार आप उसको जरूर देख लीजिएगा। तो ध्वनि की जो तीव्रता है दोस्तों वो किसमें मापी जाती है, डेसिबल में मापी जाती है। एक मनुष्य दोस्तों बीस हर्ट्ज से दोस्तों कितनी सुन सकता है, बीस हज़ार हर्ट्ज की आवृत्ति वाली ध्वनि को सुन सकता है। दोस्तों यदि हम बात करें दोस्तों कुत्तों की, जो कुत्ते होते हैं दोस्तों वो दोस्तों बीस हज़ार हर्ट्ज से दोस्तों प्लस की आवृत्ति को सुन सकते हैं। आप सभी जानते हैं कि कुत्ते रात में अक्सर क्यों भौंकते हैं, किसी को देखे बिना भी कुत्ते भौंकते हैं, क्यों? क्योंकि दोस्तों उन्हें दोस्तों जो सुनने की उनकी जो दोस्तों क्षमता है वो दोस्तों बीस हज़ार प्लस हर्ट्ज की सब ध्वनि को सुन सकते हैं। इस कारण दोस्तों कुत्ते जो है अचानक दोस्तों रात में भौंकते रहते हैं। मैग्नेसाइट मिट्टी का क्षारी को क्षारीय बनाता है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान जिसको बोलते हैं N double E R T की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में की गई थी। मीथेन गैस को आप सभी जानते हैं कि मार्स गैस के नाम से भी जाना जाता है। अपना वन अपना धन योजना हिमाचल प्रदेश राज्य के द्वारा शुरू की गई थी। आपसे योजना के बारे में जरूर पूछा जा सकता है कि बताइए अपना वन अपना धन योजना किस राज्य के द्वारा शुरू की गई थी, तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश के द्वारा इसका शुरुआत की गई और इसके माध्यम से वनारोपण की प्रक्रिया को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट, अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों उपभोक्ता के बारे में। वे सभी जीव जंतु को स्वपोषित प्राथमिक उत्पादन अर्थात पौधों द्वारा अपना भोजन ग्रहण करते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं। वियोजक, वे सभी सूक्ष्म जीव को जो मृत पौधों एवं जंतुओं का पर्यावरण से साफ करते हैं उन्हें वियोजक कहते हैं। आइए बात करते हैं जीवमंडल की। जीवमंडल पृथ्वी के चारों तरफ का एक आवरण है जिसमें पौधे जंतुओं के जीवन के बिना किसी रक्षक के संभव होता है तथा इसमें सभी जीवों और पादपों की पारस्परिक क्रियाएं होती हैं। जीवमंडल का आवरण का जो संगठन वो 30 किलोमीटर से कम मोटी वायु, वायु, जल और स्थल मिट्टी तथा शैल की परत में होता है। बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान में कमी होती है। ऑक्सीजन, नमी और वायुदाब आदि की कमी के कारण जीवमंडल की ऊंचाई दोस्तों ज़्यादा नहीं है।
जैविक संघटक पादप, पादप यानी कि दोस्तों पेड़ पौधे, मानव, जीव जंतु एवं सूक्ष्म जीव जैविक, ये दोस्तों क्या है, ये जैविक संघटक कहलाते हैं। अजैविक संघटक आपके जैसे स्थल हुआ, जल है, वायु और मृदा, खनिज, ऊष्मा, तापमान और आर्द्रता और सागरी जल, ये आदि सभी आपके अजैविक घटक के अंतर्गत आते हैं। आइए जानते हैं मृदा यानी कि दोस्तों मिट्टी के बारे में, सॉइल के बारे में। शैलों के विघटन एवं वियोजन से जो प्राप्त ढीले एवं असंगठित भूमि के पदार्थों को मृदा तथा मिट्टी कहते हैं। नेक्स्ट है मृदा। अगला पॉइंट है दोस्तों मृदा जंतुओं के लिए, पौधों एवं जंतुओं के लिए अनुकूल पर्यावरणीय दशाएं एवं आवास प्रदान करती हैं। जब मिट्टियों में जल या नमी की कमी दोस्तों हो जाती है परंतु वायु की मात्रा में अधिक हो जाती है तो उसे मृदा को हम दोस्तों सुवातित अवस्था कहते हैं। मिट्टियों में जो रहने वाले जीव होते हैं उसको हम दोस्तों इडेफन कहते हैं। क्या कहते हैं? इडेफन कहते हैं। इनका आकार दोस्तों 20 सेंटीमीटर से 20 माइक्रो सेंटीमीटर तक होता है। मृदा की जो ऊपरी सतह से नीचे तथा आधार शैल के मध्य स्थित मृदा मंडल के लंबवत स्तरों को हम सामूहिक रूप से मृदा परिच्छेदिका कहते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों पारिस्थितिकी के बारे में। पारिस्थितिकी विज्ञान वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत सभी जीवों और उनके भौतिक पर्यावरण के मध्य अंतर संबंधों एवं विभिन्न जीवों के मध्य अंतर संबंधों का अध्ययन करते हैं, पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं, जिसको बोलते हैं इकोलॉजी। इकोलॉजी शब्द का आविष्कार जो सबसे पहले अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में अर्नस्ट हैकल ने किया था। ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इकोलॉजी शब्द का आविष्कार किसने किया? पारिस्थितिकीय निके कर्मता उसे कहते हैं दोस्तों जिसमें किसी खास प्रजाति के अस्तित्व के लिए उनकी अनुकूल दशाएं पाई जाती हैं। जैसे कि आपके बायोमास है, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में प्रति इकाई समय एवं प्रति इकाई क्षेत्र के जीवित सभी पादपों एवं जीवों को हम बायोमास कहते हैं। परजीवी जो जंतु अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर आश्रित होते हैं या निर्भर होते हैं उन्हें हम परजीवी कहते हैं। पर का मतलब होता है दूसरों पर, जो दूसरों पर आश्रित होते हैं। मृतजीवी वे जंतु जो मृत पौधे और जंतुओं से अपना भोजन ग्रहण कर लेते हैं उन्हें मृतोपजीवी कहते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत आपका सूर्य होता है, जो कि पौधे प्रकाश संश्लेषण की सहायता से अपना भोजन बनाते हैं। आप सभी लोग चौथी से पांचवी क्लास में दोस्तों हमें इतना ज्ञान मिल जाता है कि जो पेड़ पौधे होते हैं वो अपना भोजन किससे बनाते हैं, सूर्य के प्रकाश से बनाते हैं। इसकी ऊर्जा को हम रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। फिर शाकाहारी जंतुओं द्वारा पादपों को खाकर ऊर्जा ग्रहण की जाती है, परंतु ऊर्जा का जो कुछ भाग है वो नष्ट हो जाता है। फिर इस ऊर्जा को श्वसन मंडल और वायुमंडल में छोड़ दिया जाता है। इस प्रकार पारिस्थितिकी में ऊर्जा का स्थानांतरण लगातार चलता रहता है। किसी भी वनस्पति समुदाय के विकास की अंतिम अवस्था को चरम वनस्पति कहते हैं। भूमिगत जल द्वारा घुले या निलंबित पदार्थों को ऊपरी संस्तर में आने की जो क्रिया वो कोशिका क्रिया कहलाती है। किसी भी मृदा प्रतिच्छेदिका में दोस्तों दो प्रमुख वर्ग होते हैं। पहला आपका जैविक संस्तर होता है, दूसरा आपका खनिज संस्तर होता है। आइए जाते हैं जैविक संस्तर और खनिज संस्तर के अंतर के बारे में। पहला पॉइंट है जैविक संस्तर। यह दोस्तों सबसे ऊपरी सतह का होता है। इसमें दोस्तों जीवित या दोस्तों मृत जीवी पदार्थों की उपलब्धता होती है।
खनिज संस्तर में दोस्तों इसका निर्माण खनिज पदार्थों से होता है और यह जैविक संस्तर के नीचे पाया जाता है। जैविक संस्तर में दोस्तों इसमें ओ वन और ओ टू भागों में बटा होता है और आपका खनिज संस्तर आपके ए बी सी वर्गों में बटा होता है। आइए जानते हैं ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम। आप लोगों ने दोस्तों टेंथ ट्वेल्थ क्लास में इस पॉइंट के बारे में जरूर पढ़ा होगा कि ऊष्मा संरक्षण का नियम। आप लोगों ने एक हेडिंग जरूर पढ़ी होगी आप लोगों ने इंटर और हाई स्कूल की क्लास में कि ऊर्जा का संरक्षण का नियम। तो आपने एक परिभाषा पढ़ी होगी कि ऊर्जा को ना तो ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है ना इसे नष्ट किया जा सकता है, इसे केवल दोस्तों एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, उसे हम दोस्तों ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम कहते हैं। तो यानी कि दोस्तों ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या है कि ऊर्जा को ना तो दोस्तों उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही दोस्तों इसका विनाश किया जा सकता है, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन किया जा सकता है। तो बहुत अच्छा पॉइंट है दोस्तों, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। तो चलिएगा दोस्तों, तो आज की जो क्लास है हम यहीं तक रखेंगे और नेक्स्ट क्लास में दोस्तों हम आप लोगों से डिस्कस करेंगे ऊष्मा गति के द्वितीय नियम के बारे में। तो आप लोगों के बारे में आज की क्लास को जो है यहीं तक रखेंगे और ऊष्मा गतिकी के द्वितीय नियम को हम दोस्तों नेक्स्ट पार्ट थ्री में पढ़ेंगे। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियो बेहद पसंद आया होगा। लगभग दोस्तों आज की इस आधे घंटे की क्लास में दोस्तों हमने लगभग दो पॉइंटों को ख़त्म कर लिया है और उम्मीद है दोस्तों वो दो पॉइंट्स आपको बेहद अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। अब कल की क्लास में दोस्तों ऊष्मा गति के द्वितीय नियम के बारे में पढ़ेंगे और यदि आप लोगों के पास साइंस है या इस बुक है या इस बुक को आप लोग अच्छे तरीके से और रिवीजन करना चाहते हो उसकी पीडीएफ से आप लोग रिवीजन करके आएंगे और कल की क्लास में हम पढ़ेंगे ऊष्मा गतिकी के द्वितीय नियम के बारे में। तो चलिएगा दोस्तों आज की क्लास को इतना रखेंगे। क्लास कैसी लगी तो कमेंट में जरूर बताइएगा। अब लगभग दोस्तों आधे आधे घंटे की क्लास रखेंगे क्योंकि आपका सिलेबस लगभग खत्म हो चुका है, ज़्यादा सिलेबस नहीं बचा, बस थोड़ा सा बचा है। अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे, जल्दी बुक आपकी ये कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिएगा दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है दोस्तों वीडियो बेहद पसंद आएगा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और शेयर कमेंट जरूर कर देना एक बार। तो आप सभी दोस्तों का एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।